मुसलमानों की आस्था के केंदर में निकला नूपर शर्मा के समर्थन में जुलूज भारी पुलिस बल के साथ सड़कोν पर उत्रे लोगों ने लगाया जैश्रीराम की नारे नूपर शर्मा कहां है? कहां छुपी हुई हो? किसी को कुछ पता नहीं है नुपर शरमा की गिरफदारी के वज़ाए अब पूरे देश में मिल रहा है समर्थन अजमीर में नुपर शरमा के समर्थन में सडकों पर उत्रा जन्सेला प्रॉफित मोहम्मद जहाप पर आपती जनक्टी पढ़ी करने वाली नुपर शर्मा की गिरफ्तारी अभी तक नहीं हुई नुपर शर्मा कहा है किसी को कुछ पता नहीं है और इस मामल में एक नएया मोड आ गया है अभी तक नुपर शर्मा की गिरफतारी के मांग को लेकर लोग सडकों पर उत्र रहे थे लेकिन ज्यादातर देश के अलग-अलग कोनों में शर्मा के समर्थन में लोग सडकों पर उतर कर उन्हें अपना समर्थन दे रहे हैं मेडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक、 मुंबई पुलिस ने नुपर شर्मा को समन भेजा था और नुपर شर्मा मुंबई पुलिस के सामने पेश्ट नहीं हुई जिसको लेकर बॉखलाई मुंबई पुलिस दिल्ली पहुँच गई और नुपर शर्मा की गरफतारी के लिए अड़ी थी लेकिन इन सब के बीच मुंबई पुलिस का दिल्ली पुलिस ने सयोग नहीं किया और खाली हाथ मुंबई पुलिस मुंबई लोटाई लेकिन मुंबई पुलिस क्या कर रही है ये भी एक सवाल है मुंबई पुलिस प्रदेश में सतधारी पार्टी के बीच मचे वावाल को सुलचाने में लगी है जिसका कारण है कि गरफतारी छोड़ी उनके समर्थन में जगय जगय जुलूस निकल रहा है बता दे प्रॉफिट महम्मद सहाब को लेकर नुपुल शर्मा के बयान के बाद पूरी दुनिया में हंगामा मच गया था 56 देशों ने भारत पर तरह तरह की प्रतिबंद लगाने की थमकी दी थी जिसके बाद बीजीपी ने नुपुल शर्मा सहीत अन्य महम सहापटिपणी करने वाले लोगों को पार्टी से बाहर का रास्ता दिखा दिया फिर मामला शांत पड़ गया हलकी फुलकी आवाजों में मुसल्मानों ने सडकों पर उतर कर नुपुल शर्मा की गिरफतारी की मांग की इस बीच जुम्मी के नमाज के बाद हंगामा भी देखने को मिला था लेकिन प्रशासन सक्त हुआ और प्रशासन की सक्ती के वज़ा से जुम्मी के नमाज के बाद हंगामा भी धीरे धीरे बंद हो गया लेकिन लगातार अब नुपुल शर्मा के समर्थन में लोग सडकों पर उतर कर शांती मार्च के नाम से प्रदर्शन कर रहे हैं इस बिल को देखने के बाद आपको भी लग रहा होगा कि दीपुल शर्म आनों की आस्ता का बड़ा केंडर है